बहन दोस्तों दोस्तों आज हम महामैराथन लेकर के आ गए हैं। ये चैप्टर वाइज हमारी मैथर मैराथन है और मैं मान के चलता हूं कि आज का वीडियो यदि आपने पूरा पढ़ लिया तो प्रत्यय में फिर कहीं कोई आपकी परीक्षा में दिक्कत आने वाली नहीं है। पचास से अधिक प्रश्नों पर आज इस वीडियो में हम प्रत्ययों पर चर्चा करेंगे, सारे प्रत्ययों को कवर किया जाएगा, तो आप वीडियो को देखिएगा और बड़े ध्यान से पढ़िएगा। उससे पहले एक बहुत ज़रूरी बात आपको बता दें कि हम आपके लिए टेस्ट सीरीज लेकर के आ गए हैं। दोस्तों जैसे हम चैप्टर वाइज चर्चा कर रहे हैं वैसे ही चैप्टर वाइज पूरी टेस्ट रहेगी। इसमें संस्कृत व्याकरण, संस्कृत साहित्य, काव्य शास्त्र, शिक्षण, जो जो आपके परीक्षाएं पूछा जाता है सब कुछ शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए 2500 से अधिक प्रश्नों की टेस्ट सीरीज। अभी विशेष ऑफर चल रहा है, एक सौ उनतीस रुपये में है। आप जितने चाहें उतने अटेम्प्ट दे सकते हैं, अनलिमिटेड अटेम्प्ट आपके लिए कर दिए गए हैं। अभी आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप को। अभी डाउनलोड ना किया हो तो तुरंत कर लें, कर लिया हो टेस्ट सीरीज ना ले पाए हो, आपके कई मित्र लेकर के अपने टेस्टों को लगा रहे हैं, उनका अभ्यास अच्छा हो रहा है, तो मैं चाहूँगा आप अभी ऐप को डाउनलोड करें, स्टोर में जाएं और स्टोर में जैसे ही आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको हमारी टेस्ट सीरीज दिखेगी जो केवल एक सौ उनतीस रुपये की है। कोई दिक्कत आती है तो स्टोर के बाजू में चैट का ऑप्शन है, आप मेरे से डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं तो आपसे कहूँगा बिल्कुल भी आप समय को वेस्ट ना करें, अभी से टेस्ट देने लगें तभी आपको सफलता मिलेगी। पेपर बहुत नज़दीक है और केवल एक सौ उनतीस रुपये में आपको पच्चीस सौ प्लस प्रश्न पूरे आपके सिलेबस के अनुसार मिल रहे हैं। तो ऐप को डाउनलोड करना है, टेस्ट लेने में कोई भी दिक्कत आती है आप चैट बॉक्स में जा कर के ऐप में ही मेरे से आप चैट भी कर सकते हैं, डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। और बहुत सारे मित्रों ने टेस्ट सीरीज ले ली है, अपनी तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग वो ले लीजिएगा। चलिए आज के वीडियो में वो हम शुरुआत करते हैं। पचास प्रश्नों को यहाँ पर पढ़ना है, तो अब आप तैयार हो जाइए, शुरू करते हैं। पठित्वा में कौन सा प्रत्यय है? आगे चल के आपसे भी प्रश्न पूछेंगे जिसका उत्तर आपको कमेंट में देना है। इसका उत्तर तो हमने बता दिया है, सामने लिखा है कि पठित्वा में कौन सा प्रत्यय है। तो आपको बता दें कि लास्ट में आप शब्द देखें उसमें क्या लगा है, त्वा लगा है। तो त्वा में कत्वा प्रत्यय होता है, आधा का लगा रहता है त्वा। इसको वैसे हम लोग जो पढ़ते थे संस्कृत में शास्त्री में तो उसको त्वा ही बोलते थे, तो ये क्या हो जाएगा, त्वा प्रत्यय है। सी इसका विकल्प ठीक हो जाएगा। पठ धातु में कत्वा प्रत्यय लगने से पठित्वा बनता है, ठीक है ना। पठित्वा मतलब पढ़कर, ये इसका अर्थ हो जाएगा। अब अगले प्रश्न से अब आपको बताना है, ठीक है। तो बताइए आदाय में कौन सा प्रत्यय है। चार ऑप्शन दिए हैं, पढ़ा हो तो बताओ, नहीं तो फिर मैं तो बता ही रहा हूं। दोस्तों एक और बात आपको बता दें कि हमारे चैनल के माध्यम से संस्कृत की पूरी तैयारी आपको क्रम से व्यवस्थित ढंग से पढ़ाई जा रही है। हमारी प्लेलिस्ट संस्कृत व्याकरण ट्रिक, जो मित्र हमसे सब्सक्राइब करके जुड़े हैं वह रेगुलर अपनी तैयारी कर रहे हैं। आप ना जुड़े हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो आदाय में कौन सा प्रत्यय है पूछा गया, तो आप बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, यहाँ पर लिप प्रत्यय है, ल्यप है, ठीक है ना। दा धातु है, आ उपसर्ग है और ल्यप प्रत्यय से मिलकर के क्या बना है? आदाय। कई बार ऐसा पूछ लेंगे कि आदाय में प्रकृति प्रत्यय क्या है या धातु कौन सी है, प्रत्यय क्या है, तो दा धातु है, उपसर्ग कौन सा है पूछ ले तो आ उपसर्ग है और ल्यप प्रत्यय का केवल या बचता है। याद रखिएगा, ल्यप प्रत्यय के में से क्या बचता है? या। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या बन जाएगा, इसमें या बचेगा, आदाय बन जाएगा, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं, उपकृत में कौन सा प्रत्यय है? उपकृत में कौन सा प्रत्यय है, जल्दी से बता दें उपकृत में कौन सा प्रत्यय है। आगे अभी इसको बता रहे कि इसकी पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी भी बताया जाएगा। तो उपकृत में जो प्रत्यय है तो देखो इसमें उप उपसर्ग है, क्री धातु है, ठीक है ना। और इसके पहले जो हमने बताया था कि ल्यप प्रत्यय का क्या बनता है, या, या लास्ट में या हो, इसकी ट्रिक लगा लेना तो वहाँ पर ल्यप प्रत्यय होगा, क्योंकि और किसी में आप देखें टाप का तो बचेगा नहीं, या तरफ का भी नहीं बचेगा, अण का भी या नहीं बचेगा, ठीक है ना। तो अब ल्यप का ही या बचता है, तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं कि लास्ट में या है तो यहाँ पर ल्यप प्रत्यय हो जाएगा। तो उप उपसर्ग है, क्री धातु है और ल्यप प्रत्यय से क्या बना? उपकृत्य। अगला है उत्तीर्ण में कौन सा प्रत्यय है। दोस्तों इसकी पीडीएफ के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है अपने ऐप की, टॉप फिफ्टी स्टडी हमारा जो ऐप है, टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप की डाउनलोड लिंक दी है, वहाँ से डाउनलोड करें और जाके आप हमारे उस ऐप पर पीडीएफ देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, लाइव क्लास के पहले मैं आपको वहाँ पर लिंक सेंड करता हूँ, क्लास स्टार्ट होने वाली है तो आप जुड़ सकते हैं। और आप सब्सक्राइब करके जुड़ गए तो नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे तो अपने आप जानकारी आएगी अगले वीडियो की, ठीक है। इसके बाद हम उपसर्ग के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, फिर संधि के करेंगे, समास के करेंगे, फिर धातु रूप, शब्द रूप, ऐसे हर चैप्टर के। इसके पहले हमने वर्णमाला के प्रश्न देखे थे, जो पिछला वीडियो था तो वो आपने ना देखा वो देख लेना। तो उत्तीर्ण में यहाँ पर प्रत्यय पूछा गया है। अब इसमें आप कैसे पहचानेंगे कौन सा प्रत्यय है? इसमें भी आपको बता दें ल्यप प्रत्यय है। आप कोई बोले सर इसमें या तो आ नहीं रहा, तो हर जगह नहीं आएगा, अधिकतर में आएगा ही, और बाकी प्रत्ययों से आप मिला लेना तो वैसे नहीं आएगा, है, तो समझ में आ जाएगा। देखें तो कैसे है, उत में ता और प्लस लेप, ठीक है, उत उपसर्ग ता हो गया और प्लस लेप से क्या बनता है, उत्तीर्ण बनता है। और देखें ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला आ गया, आगत्य में कौन सा प्रत्यय है। मैंने देखा पिछली परीक्षाओं में पूछा भी गया है संस्कृत में, तो आगत्य में आपको प्रत्यय बताना है, जल्दी से बता दीजिए आगत्य। अब यहाँ पर आप लगा लें, हर प्रत्यय संबंधित प्रश्न है, ऐसा नहीं आप सोचो केवल सर लेप ही लेप के हैं क्या, नहीं, मिक्स हैं पूरे, ठीक है ना। पचास प्रश्नों पर लगभग हमें चर्चा करनी है लगातार, तो सब प्रकार के आ जाएंगे जितने प्रत्यय पूछे जाते हैं। अब इसमें एंड में क्या आ रहा है, या आ रहा है। अब डिबुल्क में तो बचेगा नहीं, बुका डिबुल्कान होता है डीप, गीप स्त्रीलिंग प्रत्यय है, त्रच प्रत्यय यहाँ पर है नहीं, तो या आ रहा है, तो आप समझ जाएँगे कि यहाँ पर भी ल्यप है। किससे मिलकर के बना, दोनों प्रकार के प्रश्न आएँगे। ऐसा भी दे देगा आ प्लस गम, ठीक है, प्लस ल्यप से मिलकर के क्या बनता है, तो आपको लगाना है आगत्य बनता है, ठीक है ना, क्या बनता है, आगत्य बनता है। ऐसे भी लगा सकते हैं। और ऐसा ही पूछ सकता है कि आगत्य में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो ल्यप। और ऐसे ही पूछ सकता है कि आगत्य में कौन सी धातु है, तो गम धातु। आगत्य में कौन सा उपसर्ग लगा है, तो आ उपसर्ग। कैसे भी प्रश्न पूछे आप हमारे एक प्रश्न को पढ़ें, आपके चार प्रश्न कंप्लीट होंगे। दातुम आईएमपी है, दातुम में कौन सा प्रत्यय है, जल्दी से बता दीजिए। दातुम, अब हर जगह ठीक है ना ल्यप नहीं होता है, और भी प्रत्यय पढ़ने हैं। तो आपको बता दें कि दातुम, तुम से लेना है अपन को, क्या लेना है, हाँ बिल्कुल सही, तुमुन प्रत्यय। कमेंट में जरूर बताना है, जो लोग लाइव देख रहे हैं लाइव चैट में बताएँ। तुमुन प्रत्यय है, धातु कौन सी है, दा धातु। दा धातु अर्थ होती है देने के अर्थ में, तो दा धातु में तुमुन प्रत्यय लगाने से क्या बनता है, दातुम बन जाता है। अगला है द्रष्टुम में कौन सा प्रत्यय है, ठीक है ना, द्रष्टुम। अब जल्दी से बता दें द्रष्टुम में प्रत्यय, हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं कि द्रष्टुम में भी कौन सा प्रत्यय है, तुमुन प्रत्यय है। धातु कौन सी है, तो ये द्रस है। द्रस धातु अर्थ होती है देखने के अर्थ में। इसके रूप चलाएँगे तो फिर दृश्यति नहीं चलते, फिर कैसे चलते हैं, पश्यति चलते हैं, याद रखिएगा। दृश्य का पश्य हो जाता है, ठीक है ना, लिट लकार को छोड़ दो तो दृश्य का क्या हो जाता है, पश्यति हो जाता है, याद रखना। तो दृश्य धातु में तुमुन प्रत्यय लगने से क्या बन जाएगा, द्रष्टुम बन जाएगा। एक और महत्वपूर्ण है, द्रष्टव्यम में कौन सा प्रत्यय है। दोस्तों पसंद आ रहे हो तुरंत लाइक कर दीजिए वीडियो को, इतना काम आपको करते जाना है, लाइक पर क्लिक कर दीजिए। तो द्रष्टव्यम में जो प्रत्यय हो जाएगा वह बिल्कुल सही है, तब्यत। तब्यत तब्या नीहरा आपने सूत्र सुना होगा, पढ़ा होगा, तो तब्यत प्रत्यय हो जाएगा द्रष्टव्यम में। धातु कौन सी हो जाएगी, हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, वही द्रस धातु होगी। और तब्यत, तब्यत जो होता है वह चाहिए अर्थ में होता है, द्रष्टव्य मतलब देखना चाहिए, ऐसा इसका अर्थ निकल आएगा। और इसको पहचानने की आसान ट्रिक क्या है, ए, ए, आप लास्ट में देखेंगे तब होगा। आप कोई बोले सर यहाँ तो टा है, तो ता का ता हो गया, ठीक है ना, ता का यहाँ पर ता हो गया संधि होकर के, तो इस प्रकार से द्रत प्लस तब्यत से बन गया।
संधि की आप हमने ट्रिक पढ़ाई थी, आप वो हमारे पढ़ लें, व्यंजन संधि की ट्रिक। स्वर की तो लाखों लोग पढ़ चुके हैं, व्यंजन की और आप वो पढ़ लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएँगे कैसे बनते हैं ये। गम नियम में कौन सा प्रत्यय है? गम, तो गम नियम में कौन सा प्रत्यय लगाएँगे? तब्यत प्रत्यय, ठीक है ना, क्योंकि ये सूत्र हमने बताया तब्यत तब्या नीरह, तब्यत की जगह अनियर भी लग जाता है, तो गम प्लस अनियर से क्या बनेगा? गम नियम। अब अनियर यदि मान लो ऑप्शन में नहीं है तो आपको क्या लगाना है? तब्यत ही लगा देना है। पठनियम में कौन सा प्रत्यय है? पठनियम, अब तो पहचान जाइए, ठीक है। अनिय, तब्यत तब्या अनियरह, अनिय में कौन सा लगता है दोस्तों? तब्यत। तब्यत कहाँ लिखा है? यहाँ पर, ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई इसमें, ठीक है ना। तो पठ प्लस अनियर से क्या बनेगा? पठनियम, ठीक है, तब्यत प्रत्यय हो जाएगा, पठनियम। दर्शनियम, अब दर्शनियम में भी आसानी से पहचान जाएँगे आप, वही लगेगा तब्यत। इसमें धातु कौन सी हो जाएगी दर्शनियम में, जल्दी से बता दें कमेंट में, इसके बाद फिर मैं बता रहा हूँ। प्रश्न है दर्शनियम में कौन सी धातु है? प्रत्यय तो पता चल गया, धातु कौन सी है? हाँ बिल्कुल सही पहचाना आपने कि कौन सी धातु है, द्रस धातु हो जाएगी, ठीक है ना, द्रस धातु हो गया और अनियर से क्या बन गया? दर्शनियम। आगे देखते हैं, आगे है यत प्रत्यय के कितने भेद हैं, जल्दी से बता दीजिए यदि आपने प्रत्यय पढ़े हो। मैं एक अभी टाइप पे मैंने भेजा है, प्रत्यय की बहुत ज़बरदस्त ट्रिक लेके आने वाला हूँ। आप शब्द देखेंगे प्रत्यय पहचान जाएँगे, प्रत्यय को तोड़ना पहचान जाएँगे। अच्छी हम ट्रिक बना रहे हैं दोस्तों आपके लिए, तो आप हमसे जुड़े रहिए और वो ट्रिक का इंतज़ार करिए। एक आध सप्ताह बाद वो वीडियो आपको मिलेगा, फिर आप पढ़ लीजिएगा। उससे पहले आपको बता दें कि यत प्रत्यय के कितने भेद हैं, तो तीन भेद हैं, ठीक है, तीन रूप होते हैं, उसको हम भेद रूप बोलते हैं, रूप होते हैं अलग अलग। एक होता है यत और एक होता है ण्यत और एक होता है क्यप, ठीक है ना, तीन रूप में होता है, तो इनको याद रखना। रथिन में कौन सा प्रत्यय है? रथिन। अब यहाँ पर आपको बता दें कि एक प्रत्यय है, उसमें से क्या बचता है? इन बचता है। किस प्रत्यय में से? इन्हीं में से, ठीक है ना। तो रथ जो शब्द हो जाएगा उसमें इन्हीं प्रत्यय लगा देंगे, रथ प्लस इन्हीं से क्या बन जाएगा? रथिन, तो इन्हीं प्रत्यय हो जाएगा रथिन में। रट लेना बिल्कुल, इनको याद कर लेना, ठीक है ना। वीडियो को अपने सेव करके रखो, पेपर के पहले एक बार पढ़ जाना, क्या पता इनमें से कौन सा प्रत्यय आपके पेपर में आ जाए, ठीक है ना। डंडिन में कौन सा प्रत्यय है? डंडिन मूल शब्द भी पूछ सकते हैं इसमें से कि डंडन में कौन सा मूल शब्द है, फिर कौन सा प्रत्यय है, तो प्रकृति प्रत्यय नाम से पूछ लेते हैं। तो आपको पता है मूल शब्द तो डन हो गया, दंड हो गया, और वही इन्हीं प्रत्यय लगाने से क्या बन गया? डंडिन। कमेंट जरूर करते जाएँ।
लेखका में कौन सा प्रत्यय? वेरी वेरी आईएमपी कई बार पूछा गया है। लेखका में कौन सा प्रत्यय है? जल्दी बता दें। Very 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 IMP इसमें गलती मत करना दोस्तों। हमारे जो रेगुलर व्यूअर्स हैं उनसे तो बिल्कुल अपेक्षा नहीं करूंगा। तो इसमें पहले तो आपको बता दें, धातु है लिख। लिख में रिबुल प्रत्यय लगने से, रिबुल रिबुल का बसता है अक, रिबुल का क्या बसता है? अक। तो लिख धातु में अक प्रत्यय लगने से बनता है लेख का, ठीक है ना। रिबुल का क्या हो जाएगा? अक हो जाएगा, याद रखना। बू का अक होता है तो रिबुल का बचेगा, रिबुल में से बचेगा बू, और बू का हो जाएगा अक। तो इसकी पूरी प्रोसेस है, वो मैं ट्रिक में आराम से विस्तार समझाऊंगा, इसलिए अभी केवल क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ। तो लिख में रिबुल, रिबुल का बचा अक, तो क्या बन गया? लेख का बन गया, याद रखना। लेख का और कारका है, ये दोनों तो बिल्कुल भूलना ही मत, ये बहुत महत्वपूर्ण है, कई पेपरों में रिपीट हुए हैं। तो कारका हमें कौन सा प्रत्यय है, जल्दी बता दीजिए, कमेंट कर दीजिए। अभी मैंने बताया था कि अक बचता है, किसका शेष बचता है? रिडबुल प्रत्यय का। तो धातु कौन सी है कारका में? क्री धातु है। क्री धातु में अक से, तो क्री का हो गया कार और अक इसमें जोड़ दिया तो कार का बन गया। क्री धातु में डिबुल प्रत्यय लगने से क्या बन गया? हा, कार का बन गया। ऐसे अब पाठ का में तो बता ही देंगे, पाठ का में कौन सा प्रत्यय है, सोच समझ के बताना, लेकिन इसको थोड़ा सा। पाठ का में कौन सा प्रत्यय है जल्दी से बताइए सोच समझ के, रट्टू विद्या नहीं। तो एक तो बू का बचेगा अक, पट धातु में अक प्रत्यय लगने से भी पाठ का बनता है, याद रखना। और पट धातु में त्रित प्रत्यय लगने से भी क्या बन जाता है दोस्तों? पाठ का बन जाता है। ये दोनों के उदाहरण हैं पाठ का। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी और सी, ठीक है ना। आगे गमनम में कौन सा प्रत्यय है? गमनम, अब अक प्रत्यय लिबुण प्रत्यय चला गया, अब गमनम में जल्दी से बता दीजिए कौन सा प्रत्यय है। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, गमनम में कौन सा प्रत्यय है? लुट प्रत्यय, ठीक है ना। हाँ, लुट का बसता है यू और यू का होता है अन, तो टो, टोटल क्या बन जाता है? अन। लुट का क्या हो जाएगा? अन हो जाएगा। तो गम धातु में अन प्रत्यय लगने से गमनम हो जाएगा, ठीक है ना। अन बसता है मतलब अन प्रत्यय इसलिए बोल रहा है, तो प्रत्यय तो लुट है लेकिन उसका क्या बसता है? अन बसता है। तो गम धातु लुट का यू बचा और यू का क्या हो गया? अन हो गया, तो क्या बन गया? गमनम। इस प्रकार से यहाँ पर बन जाता है।
ये सब कुछ हमारी ट्रिक में आप पढ़ लेंगे। लेखनम में कौन सा प्रत्यय है? अब लेखनम में बता दीजिए। ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं दो, इनमें से है क्या कोई? आपको लग रहा है क्या अभी तक जैसा बताया उसमें से? तो नहीं लग रहा है कि भाई इनमें से कोई नहीं है। तो और ऑप्शन देख लेते हैं, दो ऑप्शन और हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि यू का क्या हो जाता है, अन। तो वही यहाँ पर प्रोसेस लगा लेना कि लिख में लिट प्रत्यय लगाए तो यू बचा, यू और यू का क्या हो गया, अन हो गया, तो बन गया लेखनम। ठीक है ना। यजनम, यजनम में कौन सा प्रत्यय है? सोच समझ के उत्तर दें, गड़बड़ मत करना। अब जल्दी से बताओ, कमेंट में उत्तर दो। यमनम, इसमें भी कंफ्यूज नहीं हो बिल्कुल, जिस पे अपन चर्चा कर रहे हैं लुट प्रत्यय ही है, यू का अन बचेगा, अन का अम हो जाता है। ठीक है ना। यज शब्द है, लुट प्रत्यय है, इससे मिलकर के क्या बना, यजनम। अगला है बुद्धि वाला में कौन सा प्रत्यय है? बुद्धि वाला, हाँ जल्दी से बता दीजिए, बुद्धि वाला में कौन सा प्रत्यय है? तो बुद्धि वाला में आपको बता दें कि बुद्धि वाला में कौन सा प्रत्यय यहाँ पर हो जाएगा, मतुप प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है ना, मतुप। ठीक है ना। यहाँ पर अर्थ में निकलता है कि जैसे बुद्धिमान होता है ना, तो यहाँ पर बुद्धिमान को बुद्धि वाला लिख दिया तो मतुप का जो हो जाता है वो मान हो जाता है। तो बुद्धिमान या बुद्धि वाला एक ही बात है, ऐसे भी कंफ्यूज करने के लिए वो दे सकते हैं। ठीक है ना। तो ये धी धातु है, धी मतलब होता है बुद्धि। ठीक है ना, ये धी अर्थ में प्रयुक्त होती है। धी में मतुप लग गया तो धीमत या फिर धीमान, और धीमान का अर्थ क्या हो जाएगा, बुद्धि वाला, तो ये मतुप हो गया। नहीं तो आप बाला प्रत्यय लगा के आ जाओ हिंदी जैसे, ऑप्शन में दे दे बाला तो आप लगाओ बाला हो, फिर बाल के बाली निकल जाएंगे, फिर याद रखना। ठीक है ना, गड़बड़ नहीं करना है, परफेक्ट नंबर लाना है। श्रीमत में कौन सा प्रत्यय है? श्रीमत, जल्दी बता दीजिए। हाँ, श्रीमत में जो प्रत्यय हो जाएगा वह कौन सा हो जाएगा? अब श्रीमत, ठीक है, अपन इसको दूसरा क्या भी बोलते हैं, श्रीमान भी बोलते हैं। ठीक है ना, जैसे बुद्धि वाला को बुद्धिमान बोलते हैं ना, ऐसी मतुप का क्या बसता है, हाँ वो बता ही चुके हैं हम कि मतुप का मान हो जाता है, तो श्रीमत का है श्रीमान, तो यहाँ पर कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, मतुप। तो मूल शब्द क्या हो गया, श्री, और मतुप लगाने से क्या बन गया, श्रीमान बन गया। दोस्तों समझ में आ रहा होगा, उम्मीद है। मैं बहुत सरल से सरल भाषा में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। और हमारी संस्कृत व्याकरण ट्रिक वाली आप प्लेलिस्ट देख लोगे ना एक बार, तो आपको संस्कृत की व्याकरण बिल्कुल आराम से बिल्कुल लचीली लगने लगेगी। प्लेलिस्ट हमारे यूट्यूब चैनल पर है, देख लीजिए। टॉप फिफ्टी स्टडी आप तो सर्च कीजिए या हमारे सीधे यूट्यूब चैनल पर जा कर के देख लीजिए, आपको बहुत उपयोगी होगा। लघुतरा में कौन सा प्रत्यय है? लघुतरा, हाँ बिल्कुल। तो लघु तरह में जो प्रत्यय हो जाएगा वह यहाँ पर अब चेंज हो गया है। आगे बढ़ जाइए जल्दी से, तुमुन तुमुन हर जगह नहीं लगाना है। तो यहाँ पर हो जाएगा तरप प्रत्यय। कौन सा हो जाएगा? तरप। लघु शब्द में तरप प्रत्यय लगने से क्या बनता है? लघु तरह बनता है। अगला है सुंदर तरह में कौन सा प्रत्यय है? सुंदर तरह में दोस्तों हमारे ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहाँ भी व्यवस्थित ढंग से आपको अध्ययन कराया जा रहा है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है ऐप डाउनलोड की, तो उसको भी डाउनलोड कर लेना। सुंदर तरह में कौन सा प्रत्यय है? अब आप आसानी से पहचान जाएंगे कि तरह, तरफ का क्या बचता है? तरह, ऐसे याद रखना। तरफ का बचेगा क्या? तरह बचेगा। तो इस प्रकार से सुंदर में तरह, सुंदर तरह हो जाएगा। ठीक है ना। सुंदर शब्द में तरफ प्रत्यय लगने से सुंदर तरह हो जाएगा। अब यहाँ पे तमह आ गया। गुरु तमह में कौन सा प्रत्यय है? महत्वपूर्ण है गुरु तमह, ठीक है ना। अभी अपन तरह किसमें हो रहा था? तरफ प्रत्यय में। तो अब तमह किसमें हो जाएगा? तम प्रत्यय में। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, तम प्रत्यय में। तो गुरु शब्द में तम प्रत्यय लगाने से क्या बनेगा? गुरु तमह बन जाएगा। ऐसे हर चैप्टर के संस्कृत के हम आपको अभ्यास करा देंगे क्रम क्रम से, ठीक है ना। हाँ आप अच्छे से पढ़ लीजिए बिल्कुल, कोई भी उसमें कठिनाई आ रही है कमेंट में बताएंगे सर हमें इस चीज़ में कठिनाई आ रही है। मधुर तमा में कौन सा प्रत्यय है? मधुर तमा मूल शब्द है मधुर, यदि पूछ लिया जाए, और तमा हमने बता दिया कि तम में इसका शुरू का ले लो, तमप का क्या ले लो शुरू में, तम ले लो, विसर्ग इसमें लगता ही है संस्कृत के शब्दों में, तो तमा हो जाएगा। तो मधुर शब्द में तमा प्रत्यय लगाने से क्या बन जाएगा? मधुर तमह बन जाएगा। अगला है ऐसे ही दीर्घ तमा में कौन सा प्रत्यय है? दो ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं तो आपको समझ जाना चाहिए, ज़्यादा बताने की ज़रूरत होनी नहीं चाहिए। दीर्घ शब्द में तम प्रत्यय लगाने से क्या बन जाएगा दोस्तों? दीर्घतम। अगला है शांतिमया में कौन सा प्रत्यय है? दोस्तों एक विशेष बात आप ये जरूर लिख दें कमेंट में कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना, किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप एक कमेंट में लिखते जाएं, तो उसके हिसाब से अलग से हम पर चैप्टर बनाएंगे आपके, बिल्कुल मॉडल पेपर जैसे होते हैं ना वैसे हम अलग से बना रहे हैं और बनाते जाएंगे। तो कमेंट में लिखें, सबसे ज़्यादा जिस उसके कमेंट आएंगे एग्जाम वाले उसके हम पेपर लेकर के पहले आएंगे। तो आप जल्दी से कमेंट कर दीजिए किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। शांतिमया में कौन सा प्रत्यय है? जल्दी से, हाँ बिल्कुल सही पहचाना, मयठ प्रत्यय हो जाएगा। कौन सा प्रत्यय हो जाएगा दोस्तों? मयठ प्रत्यय हो जाएगा। मयठ का बसता है मय, और विसर्ग लग जाता तो मया हो जाता। तो शांति शब्द में मयठ प्रत्यय यहाँ पर लगा दिया तो क्या बन गया? शांति मया है, यहाँ पे मया बचेगा।
मृणमया में कौन सा प्रत्यय है? मृणमया में दोस्तों आपका कोई दोस्त और हो जिसको संस्कृत में कठिनाई होती हो, जरूर इसको ये वीडियो शेयर करना, इतना मैं निवेदन करूंगा। कम से कम अपने तीन व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप या फिर फेसबुक पर अपने मित्रों को पर्सनल जरूर शेयर करना, वो भी पढ़ सकें, जुड़ सकें। तो मृणमया में जो यहाँ पर प्रत्यय हो जाएगा, तो वही मैंने बताया कि मया किसका बचेगा, मयट का बचेगा, मया। तो इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं, सुखमया में प्रत्यय कौन सा है? सुखमया में इसी प्रकार से सुखमया में भी आप देख सकते हैं वही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? मयट प्रत्यय हो जाएगा। सुखमया में कौन सा हो जाएगा? जय हिंद दोस्तों। दोस्तों क्या आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, इस साल सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो संस्कृत साहित्य एवं व्याकरण की संपूर्ण टेस्ट सीरीज, जिसमें आपको पूरा साहित्य और व्याकरण चैप्टर वाइज मिलने वाला है, इसलिए 2500 प्लस प्रश्न हैं और केवल प्राइज अभी मात्र विशेष ऑफर चल रहा है एक सौ उनतीस रुपये का, चूकना नहीं है। अभी आप डाउनलोड करें टॉप 50 स्टडी ऐप को, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, प्ले स्टोर पर सर्च करें टॉप 50 स्टडी। और इस चैनल के माध्यम से तो हम तैयारी आपको करा ही रहे हैं, तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। ये चुने हुए प्रश्न होंगे और चैप्टर वाइज पूरे 2500 प्लस प्रश्न आपको इसमें मिलेंगे, मिक्स भी मिलेंगे। केवल एक सौ उनतीस रुपये में आपको यह टेस्ट सीरीज दी जा रही है संस्कृत साहित्य एवं व्याकरण की। तुरंत जा करके आप ले लें और अपनी तैयारी को मजबूत बना करके इस साल सफलता प्राप्त करें। जय हिंद। वासुदेवः में कौन सा प्रत्यय है? कमेंट बॉक्स में आपको भी कमेंट बताते जाना है, मैं भी आपको समझाऊंगा, कुछ व्याख्या भी बताऊंगा। तो आपको बता दें कि वासुदेवा में यहाँ पर अण प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? अण प्रत्यय है। कैसे बना? तो वसुदेव शब्द में अण प्रत्यय लगने से, ठीक है, क्या बना? वासुदेवा बना। वसुदेव शब्द में अण प्रत्यय, यदि वासुदेव में प्रकृति प्रत्यय पूछ ले तो वसुदेव शब्द है अण प्रत्यय लगा करके क्या बना है दोस्तों? वासुदेव बना है। वशिष्ठ में कौन सा प्रत्यय है? कई दोस्त बोल रहे हैं सर हमें आपसे जुड़ना है, क्या करें? कुछ नहीं करो, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो तुरंत, यदि ना किया हो तो बेल आइकन को दबा लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो। साथ ही साथ पीडीएफ के लिए आप हमारे टॉप 50 स्टडी टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं और पीडीएफ और बाकी नोट्स के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लें, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। वशिष्ठा में कौन सा प्रत्यय है? बिल्कुल सही उत्तर बता रहे हैं आप कमेंट में। वशिष्ठा में है अण प्रत्यय है। कौन सा है? अण प्रत्यय। किस शब्द में? वशिष्ठ शब्द में अण प्रत्यय लगने से क्या बना है? वशिष्ठ बना है। ये भी याद रखते जाइएगा कि क्या मूल शब्द है और क्या प्रत्यय है, क्योंकि ऐसे प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। आगे है विश्वामित्रा में कौन सा प्रत्यय है? विश्वामित्रा में कौन सा प्रत्यय है जल्दी से बता दीजिए। और आपको साथ में ये भी बताना है कि इसमें मूल शब्द क्या है।
ठीक है, मूल शब्द क्या है, प्रत्यय क्या है? तो आपको बता दें कि यहाँ पे विश्वामित्र मूल शब्द हो जाएगा और अण प्रत्यय लगने से विश्वामित्र बन जाएगा। ठीक है ना, अण प्रत्यय इसमें भी है। और भी प्रत्यय है, ऐसा नहीं समझना केवल अण ही अण है, जो अण के महत्वपूर्ण है वो उदाहरण लाए। पिछले वीडियो में जो हमने चर्चा की थी उसमें कुछ प्रत्ययों पर चर्चा की थी, आप प्ले लिस्ट में जाकर के पिछला वीडियो देख लेना। आगे और भी इसके अलावा प्रत्यय हैं जो उससे संबंधित बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, आप लोगों के सिलेबस में रहते हैं, वो ही लाए हैं। तो मानवा में कौन सा प्रत्यय है? तो मानवा में भी कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? अण प्रत्यय। लेकिन इसका आपको बता दें कि जो मूल शब्द होगा वह मानव नहीं होगा, वह होगा मनु। मनु शब्द में अण प्रत्यय लगने से क्या बनता है? मानवा बनता है। वेरी वेरी आईएमपी ही याद रखना है, इसमें लोग गलती करके आए हैं क्योंकि, ठीक है, आगे देखते हैं। दासरथी में कौन सा प्रत्यय है? दासरथी में जल्दी से बता दीजिए प्रत्यय कौन सा है। हाँ बिल्कुल, किस सब मूल शब्द है आपको बता दें, दशरथ, ठीक है ना। और इसमें प्लस कौन सा प्रत्यय लग गया है? अण प्रत्यय इसमें भी लग गया है, तो इससे मिलकर के क्या बन गया है? दासरथी। दशरथ में अण प्रत्यय लग करके क्या बना है? दासरथी। पिपासिता में कौन सा प्रत्यय है? पिपासिता में प्रत्यय आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिए। अब यहाँ भी अण नहीं कर देना, ठीक है ना, नहीं तो सोचो अण ही अण है, ऐसा नहीं है कि अण प्रत्यय के अण है, सब प्रत्यय संबंधित प्रश्न आएंगे। जिस प्रत्यय से जो बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं वो यहाँ पर लाए हैं। और संस्कृत व्याकरण क्रम से पढ़नी हो तो हमारी प्लेलिस्ट है संस्कृत व्याकरण ट्रिक नाम से, वहाँ पर संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द रूप, धातु रूप सब ट्रिक से पढ़ाए हैं। कोई भी चीज़ बिना ट्रिक की नहीं मिलेगी। सरल भाषा एंड ट्रिक दोनों में मिलकर पढ़ाया है, तो आप जरूर देखना। तो पिपासिता में आपको बता दें कि पिपासिता में होता है, आपको बता दें इतच प्रत्यय, ठीक है ना, में जिसका इच बसता है या इच प्रत्यय भी कह देते हैं, इतच प्रत्यय है पिपासिता में। तो मूल शब्द क्या है? पिपासा। देखो यहाँ पर पिपासा है मूल शब्द, इसमें इतच प्रत्यय लगने से क्या बन गया है? पिपासिता, याद रखिएगा। महत्वम में कौन सा प्रत्यय है? महत्वम जल्दी बता दीजिए, महत्वम में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? देखते हैं कितने लोग सही पहचानते हैं। हाँ, महत्वम में जो आपको बता दें कि यहाँ पर जो प्रत्यय हो जाएगा बहुत महत्वपूर्ण प्रत्यय है, त्वा प्रत्यय, ठीक है, त्वा प्रत्यय हो जाएगा यहाँ पर, तो प्रत्यय महत में त्वा जोड़ने से क्या बन जाएगा? महत्व। त्वा में बड़ा वानी है ये याद रखना, बस छोटा है ये, ये याद रखना, एक वो त्वा भी प्रत्यय होता है जिसमें बड़ा होता है।
लघुत्वम में कौन सा प्रत्यय है? लघुत्वम, जल्दी बता दीजिए लघुत्तम। तो आपको बता दें कि लघुत्तम जो शब्द है इसमें प्रत्यय हो जाएगा लघु तो मूल शब्द हो जाएगा और वही तो प्रत्यय यहाँ पर हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा? लघुत्वम यहाँ पर बन जाएगा रूप। अगला है विद्वत्ता में कौन सा प्रत्यय है? महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है विद्वत्ता, जल्दी से बता दीजिए विद्वत्ता में कौन सा प्रत्यय है? कौन बताता है सही उत्तर? दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें, तुरंत एक बार लाइक पर क्लिक कर दीजिए, आपको पसंद आ रहे हो प्रश्न तो ऐसे प्रश्न आगे ही मिलते रहें। तो आपको बता दें कि इसमें तल प्रत्यय है। तो देखिए मूल शब्द है विद्वस, उसमें तल प्रत्यय लगने से विद्वत्ता बना है। महत्वपूर्ण है, याद कर लीजिएगा कि विद्वत शब्द है, नहीं तो आप विद्वान शब्द कर दो। विद्वत शब्द है, तल प्रत्यय लगा है, इसलिए क्या बन गया? विद्वत्ता बन गया। ठीक है, पवित्रता में कौन सा प्रत्यय है? पवित्रता, तल प्रत्यय के अधिकतर उदाहरण की ट्रिक यही है कि अंत में ता होगा, अण प्रत्यय में अंत में आ होगा, उसके साथ विसर्ग होगा। ठीक है ना, ऊपर जो हमने पढ़े हैं उसमें से हमने दो की बता दी ट्रिक। तो पवित्रता में कौन सा प्रत्यय है? तो अंत में बड़ा ता है, तो आपको कौन सा प्रत्यय लगा लेना है दोस्तों? तल प्रत्यय लगा लेना है। ठीक है ना, तो पवित्र शब्द में तल प्रत्यय लगने से क्या बन जाएगा? पवित्रता। मूल शब्द निकालना हो तो आपको वही निकालना है जिसका अर्थ निकले, कुछ भी नहीं निकाल देना है। जैसे दासरथी था तो आपको पता है कि मूल शब्द दशरथी है, वही सुना है वही पढ़ा है, ऐसी पवित्र ही है और कुछ नहीं है। ठीक है ना, तो वो ही निकालना है जिसका सार्थक जो शब्द होता है। और देखें, किम आदि सर्वनामों में प्रकार के अर्थ में किस प्रत्यय का प्रयोग होता है? जल्दी बता दीजिए कि किम आदि सर्वनामों में प्रकार के अर्थ में किस प्रकार के प्रत्यय का प्रयोग होता है? तो आपको बता दें कि वह होता है, इसका उत्तर हो जाएगा थाल प्रत्यय। किस प्रत्यय का प्रयोग होता है? थाल प्रत्यय का प्रयोग होता है। एक और आ गया महत्वपूर्ण, यथा में कौन सा प्रत्यय है? यथा का अर्थ होता है, संस्कृत का शब्द है यथा, उसका अर्थ होता है जैसे। तो यथा में प्रत्यय कौन सा है यहाँ पर आपको ये बताना है, जल्दी बता दीजिए। हाँ, यथा में भी आपको बता दें कि जैसे यहाँ पर अपन ने ऊपर पढ़ा था कि किम आदि सर्वनाम हो गए, तो यथा में यहाँ पर आपको बता दें कि वही प्रत्यय हो जाएगा, वह कौन सा? थाल प्रत्यय है। यथा में कौन सा प्रत्यय है दोस्तों? थाल प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है, इसकी व्याख्या देख लें। व्याख्या ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यद जो शब्द है उसमें थाल प्रत्यय लगने से यथा बना है। मूल शब्द क्या है? यद, इसमें थाल प्रत्यय लगा तब बना क्या? यदा, याद रखना।
सर्वथा में कौन सा प्रत्यय है? सर्वथा, जैसे यथा में लास्ट में बड़ा था आ रहा है, ऐसी सर्वथा में भी लास्ट में बड़ा था आ रहा है। और हम आपसे कहें कि अब आपको यहाँ पर ट्रिक का प्रयोग करना है तो वही थाल प्रत्यय आप यहाँ पर कर लेना। शब्द क्या हो जाएगा? सर्व, क्योंकि ये सर्वनाम शब्द है। अभी आया था ना सर्वनाम आदि के साथ कौन सा प्रत्यय लगता है? थाल प्रत्यय, तो सर्व हो गया। यदि भी सर्वनाम था। अश्वा में कौन सा प्रत्यय है? अश्वा, जल्दी बता दीजिए, अश्वा शब्द में कौन सा प्रत्यय है? अब यहाँ पर कोई कहेगा सर वही थाल कर दे, नहीं ऐसे हर जगह नहीं करना, थाल बड़ा था देखना है, ठीक है ना, यहाँ पर वो नहीं है। अश्वा, अश्वा में आपको बता दें कि यहाँ पर हो जाएगा टाप प्रत्यय। अश्वा में कौन सा प्रत्यय? टाप। टाप का शेष बचता है बड़ा आ, याद रखना। देखिए अश्व शब्द है, मूल शब्द क्या है? अश्व, और उसमें टाप प्रत्यय लगने से क्या बन गया? अश्वा बन गया। प्रथमा में कौन सा प्रत्यय है? वेरी वेरी आईएमपी प्रश्न है, कई बार पूछा गया, लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। प्रथमा में कौन सा प्रत्यय है? जल्दी पहचान लीजिए। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं कि प्रथमा में आपको बता दें कि प्रथमा में वही टाप प्रत्यय यहाँ पर हो जाएगा। प्रथम शब्द में टाप प्रत्यय लगाने से क्या बन गया? प्रथमा बन गया। ठीक है, आगे गंगा में कौन सा प्रत्यय है? गंगा शब्द में ही प्रत्यय कई बार पूछा गया है। ऐसे हम हर चैप्टर के लाएँगे। सबसे पहले हम किसके लाए थे? संस्कृत व्याकरण के प्रश्न। इसके बाद लाए हैं प्रत्यय के, आगे लाएँगे उपसर्ग के, फिर लाएँगे संधि के, फिर लाएँगे समास के। मतलब वो जो आपका मूल विषय चैप्टर वाइज भी प्रश्न आएँगे। अभ्यास प्रश्न पर तो हम लाए हैं, लगभग 40 वीडियो ला चुके हैं संस्कृत के अभ्यास प्रश्नों का, जिसमें 30-30 प्रश्न के अभ्यास हैं आपके, वो आप प्ले लिस्ट में जाके देखना। लेकिन ये हम चैप्टर वाइज भी ला रहे हैं, जिससे आपका एक चैप्टर भी क्लियर हो जाए, ठीक है ना। प्रश्न पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। तो गंगा में आपको बता दें कि वही टाप प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है ना। टाप स्त्रीलिंग प्रत्यय है, तो यही क्या स्त्रीलिंग शब्द बना देता है। गंग शब्द में टाप प्रत्यय लगने से गंगा बन गया, स्त्रीलिंग हो गया। जैसे प्रथम शब्द था पुल्लिंग था, लेकिन इसमें आ लग गया प्रत्यय, टाप प्रत्यय लग गया, आल आ बचा था तो वह स्त्रीलिंग बन गया वही। तो आप समझ जाइएगा स्त्रीलिंग शब्दों के साथ। शिक्षिका में कौन सा प्रत्यय है? जब भी किसी शब्द को पुल्लिंग से स्त्रीलिंग में बना रहे हैं बड़ा आ लगा करके, तो वहाँ टाप प्रत्यय लगा देना। अब यहाँ पर देखो शिक्षिका पूछा तो शिक्षक क्या पुल्लिंग शब्द है? इसी का जो शब्द दिया इसका पुल्लिंग शिक्षक, और टाप लगा देंगे तो बड़ा आशीष बचेगा। शिक्षक में का में बड़ा आ और आ बड़ा मिलकर के शिक्षिका बन जाएँगे, तो वही टाप प्रत्यय यहाँ पर हो जाएगा। शिक्षक शब्द में आ, आ मतलब टाप प्रत्यय लगाने से क्या बन गया? शिक्षिका।
नायिका में कौन सा प्रत्यय है? दोस्तों ऐप डाउनलोड ना किया हो तो हमारा जरूर कर लेना, वहाँ आपको संस्कृत के बहुत सारी पीडीएफ नोट्स, वीडियो, टेस्ट वगैरह मिलेंगे। तो नायिका में कौन सा प्रत्यय है? तो आपको बता दें कि यहाँ पर भी बड़ा आ है, नायक शब्द मूल है, इसका स्त्रीलिंग क्या है? नायिका है, तो टाप का बचेगा आ, तो आ और आ मिलकर के हो गए बड़ा आ, तो बन जाएगा नायिका, तो कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? टाप प्रत्यय हो जाएगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा, आगे के वीडियो की जानकारी अब आपको मिलती रहेगी। बाकी यूट्यूब पे आप क्रम से पढ़ने के लिए टॉप फिफ्टी स्टडी सर्च करें तो हमारे सारे वीडियो आपको टॉप फिफ्टी स्टडी के नाम से मिल जाएंगे। तपस्विनी में कौन सा प्रत्यय है? तो आपको बता दें कि तपस्विनी में यहाँ पर अब टाप प्रत्यय नहीं लगाना, क्योंकि यहाँ पर बड़ा आ लास्ट में नहीं है, टाप में बड़ा आ होगा और उसी शब्द का पुल्लिंग होगा, फिर उसको स्त्रीलिंग बनाया गया होगा, जैसे शिक्षक का शिक्षिका, ठीक है ना, ऐसे तो ऐसे बनता है, बालक का बालिका, इस प्रकार से। तो अब यहाँ पर तपस्विनी में पूछा गया है, तो आपको बता दें कि तपस्विनी में जो प्रत्यय हो जाएगा वह हो जाएगा, ये होगा तो स्त्रीलिंग प्रत्यय ही, जैसे टाप था ऐसे गीप भी स्त्रीलिंग प्रत्यय है, तो ऋग्नेभ्यो गीप प्रत्यय, ये सूत्र है, गीप प्रत्यय होता है इससे, ठीक है ना। तो तपस्विन शब्द में और गीप का बचता है ई शेष, टाप का आ शेष बच रहा था ना, ऐसे गीप का ई शेष बचता है, ठीक है ना। तो तपस्विनी में ऋगिनेभ्यो गीप प्रत्यय है। दोस्तों आपको प्रश्न कैसे लग रहे हैं कमेंट में जरूर बताना। किस चैप्टर के आप विशेष प्रश्न चाहते हैं, आपको कठिनाई होती है उस चैप्टर का नाम जरूर लिख देना कि सर मुझे इस चैप्टर के प्रश्न ले आइए, ये थोड़ा कठिन लग रहा है, या ये चीज़ ट्रिक से पढ़ा दीजिए, वो आप चैप्टर लिखेंगे, जिसके ज़्यादा कमेंट होंगे उस चैप्टर को अगले वीडियो में लाया जाएगा। गौरी में कौन सा प्रत्यय है, लाइक जरूर कर देना ना किया हो तो। तो आपको बता दें कि गौरी में भी यहाँ पर बड़ी की मात्रा देखनी है, ठीक है ना, किस प्रत्यय में, गीप प्रत्यय में, बड़ी गीप का बड़ी ही मान लें, तो गीप प्रत्यय जैसे वहाँ तपस्विनी था तो गौरी, तो यहाँ पर गौर जो शब्द है उसमें वही गीप प्रत्यय लगाने से क्या बनता है, गौरी बनता है, तो यहाँ पर वही हो जाएगा ऋग्नेभ्यो गीप प्रत्यय यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। आपको बता दें कि हम आपके लिए हिंदी और संस्कृत का संपूर्ण कोर्स लाए हैं। आपने भाषा एक में हिंदी, भाषा दो में संस्कृत या हिंदी संस्कृत भाषा में सुनी होगी। साठ नंबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, चाहे आप सी टेट का एग्जाम दे रहे हों, चाहे यूपी टेट का, चाहे एमपी टेट का, ये साठ नंबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और इनकी तैयारी अच्छे से आपकी साठ में से साठ की हो गई तो समझ के चलना आपकी सफलता मजबूत होने वाली है। तो आपके लिए हम बता दें कि यह कोर्स आपको केवल एक विशेष ऑफर के तहत तीन सौ निन्यानवे रुपये मिल रहा है और इसके साथ आपको टेस्ट भी फ्री मिल रहे हैं।
आपको अभी हमारे ऐप को डाउनलोड करना है, टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप को डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको live classes, recorded video, model test paper, अभ्यास प्रश्न और पीडीएफ नोट्स भी बिल्कुल फ्री मिल रहे हैं इसी के साथ। तो दोस्तों देरी ना करें, आप तुरंत जाएं और हमारे इस कोर्स को खरीद लें। डेली इसकी आपको क्लासें भी मिलेंगी, कुछ क्लासें अभी अपलोड हो चुकी हैं और कुछ निरंतर क्लासें चल रही हैं। जो लोग कोर्स लिए हैं उनकी पढ़ाई चालू है, आप पीछे ना रह जाएं और वेट ना करें कि कब हमारी डेट आ रही है। आप डेट आए उससे पहले आप एक बार कोर्स को पूरा पढ़ लें और आने के बाद रिवीजन करें, तो अपनी तैयारी करें। चलिए हम शुरुआत करते हैं आज की कक्षा।